Hello everyone, welcome to Shameem's kitchen. आज हम शेयर कर रहे हैं बहुत ही शानदार तंदूरी फ्लेवर वाला stuffed chicken cheese naan bombs. ये जितना दिखने में खूबसूरत है उससे कहीं ज़्यादा खाने में टेस्टी लगता है। ये बहुत आसानी से बन जाता है और इसे बनाने के लिए किसी अवन की ज़रूरत नहीं होगी। सिंपली हम इसे तवे पर बनाएंगे और ये अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट, जूसी और चीज़ी बनता है और इसे खाकर आपके साथ साथ बच्चे भी खुश हो जाएंगे। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम डो तैयार करेंगे, जिसके लिए एक बोल में हमें डेढ़ कप मैदा ले लेना है। आप मैदे की जगह गेहूं का आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब इसमें हाफ़ कप कर्ड ऐड करेंगे। कर्ड अगर खट्टी है तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब इसमें वन टीस्पून शुगर ऐड कर देंगे। अब इसमें हाफ़ टी स्पून सॉल्ट ऐड करेंगे। Half teaspoon baking soda add कर देंगे। आप इसकी जगह बेकिंग पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब इसमें one tablespoon oil add करेंगे। दही को पहले मैदे में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और ज़रूरत के हिसाब से इसमें पानी ऐड करेंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेते हैं और फिर से इसे नीट कर लेंगे। हमें बहुत ज़्यादा हार्ड या सॉफ्ट आटा नहीं गूंथना है, सेमी सॉफ्ट डो बनाकर तैयार कर लेना है। तो अब यहाँ पर डो रेडी हो गया है और अब इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल अप्लाई कर देंगे, जिससे कि आटा जो है ड्राई नहीं होगा और इसे कवर करके 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे। और अब यहाँ पर हमने 200 ग्राम बोनलेस चिकन लिया है, इसे अच्छी तरह से वॉश कर लिया है और अब इसमें one teaspoon ginger garlic paste add करेंगे और इसी के साथ 2 टीस्पून कर्ड ऐड करेंगे। अब डाल देते हैं half teaspoon red chilli powder, half teaspoon भुना हुआ ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे, half teaspoon black pepper powder add करेंगे। इसके बाद half teaspoon garam masala powder add करना है और अब डाल देते हैं one four teaspoon chilli flakes. अब डाल देंगे 1 टीस्पून तंदूरी मसाला, नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। हाफ टी स्पून नमक ऐड करेंगे या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लीजिएगा। और अब इसमें हाफ लेमन स्क्वीज़ करेंगे और अब इसके बाद मसालों को अच्छी तरह से चिकन के ऊपर लगा लेंगे। तो अब चिकन के ऊपर मसालों की अच्छी सी कोटिंग हो गई है और अब इसे मैरिनेशन के लिए आधे घंटे के लिए रख देंगे। टाइम नहीं है आपके पास तो इसे फ़ौरन भी बना सकते हैं। और अब इसके बाद एक पैन में 1 टीस्पून ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल को अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम पर गर्म कर लेंगे और अब इसमें चिकन के दोनों पीसेस को डाल देंगे और बचे हुए मसाले को चिकन के ऊपर लगा देंगे और इसे कवर कर देंगे और 5 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। और अब चिकन को कुक होते हुए 5 मिनट हो चुके हैं तो इसका साइड चेंज कर देंगे और फिर से कवर करके इसे 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लेंगे, जिससे अंदर तक चिकन पक जाएंगे। और अब यहाँ पर चिकन में थोड़ा सा पानी है तो फ्लेम को हाई कर लेंगे और इसे ड्राई कर लेंगे। और अब चिकन को निकाल लेते हैं।
और पैन में ये जो बचे हुए मसाले हैं इसे डिस्कार्ड नहीं करेंगे, इसे आगे हम चिकन में इस्तेमाल करेंगे। और अब यहाँ पर हमने एक नेट लिया है और फ्लेम को ऑन कर दिया है। इसके ऊपर चिकन के दोनों पीसेस को रख देंगे और चिकन को मीडियम फ्लेम पर दोनों तरफ से रोस्ट कर लेंगे। और यहाँ पर हमें चिकन को सिर्फ एक से दो मिनट के लिए रोस्ट कर लेना है। इससे क्या होगा कि चिकन में एक स्मोकी फ्लेवर आ जाएगा। और अब चिकन दोनों तरफ से अच्छी तरह से रोस्ट हो गया है तो फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे दो से तीन मिनट के लिए। और अब चिकन ठंडा हो गया है तो अब इसे छोटे-छोटे पीसेस में काट लेंगे, जिस तरह से हम शावरमा के लिए चिकन के पीसेस तैयार करते हैं। तो अब चिकन को हमने रेडी कर लिया है और अब इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर देते हैं। अब इसमें टू टीस्पून बारीक कटा हुआ कैप्सिकम ऐड करेंगे और इसी के साथ टू टीस्पून बारीक कटा हुआ अनियन ऐड करेंगे। और जो पैन में मसाले रह गए थे उसे भी इसमें शामिल कर देंगे। अब इसमें half cup mix cheese add करेंगे। अब डाल देते हैं हाफ़ टी स्पून ऑरिगेनो और इसी के साथ half teaspoon chilli flakes add करेंगे। अब इसमें half teaspoon black pepper powder add करेंगे। यहाँ पर हमने नमक का इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि हमें इसकी ज़रूरत महसूस नहीं हुई। आप टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर सकते हैं। और अब इसे मिक्स कर लेंगे। और अब इसके बाद two teaspoon fresh coriander leaves add करेंगे और इसी के साथ वन टीस्पून बटर ऐड करेंगे। और अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो इस तरह से बहुत ही टेस्टी और फ्लेवरफुल स्टफिंग का मिक्सचर तैयार हो गया है। और अब 10 मिनट के बाद डो सेट हो गया है तो अब एक छोटे से बॉल के बराबर डो तोड़ लेंगे। और जिस तरह से स्टफ्ड पराठा बनाने के लिए पेड़ा बनाते हैं उसी तरह से बना लेंगे। इसके अंदर एक टेबल स्पून स्टफिंग रख देंगे और इसे सील कर लेंगे, अच्छी तरह से सील करेंगे। और जो एक्स्ट्रा डो है उसे तोड़ लेंगे और अब इसके ऊपर वाइट सेसमी सीड्स लगा देंगे और थोड़ा सा हरा धनिया इसके ऊपर डाल देंगे और फिंगर से प्रेस कर देंगे जिससे ये स्टिक हो जाएगा। तो इस तरह से हमने सिक्स नान बना लिए हैं और इसे आप कवर करके रखिएगा वरना ये ड्राई हो जाएंगे। और जिस तरफ हमने फोल्ड किया है उस तरफ पानी लगा देंगे और यहाँ पर हमने तवा को अच्छी तरह से गर्म कर लिया है, इसके ऊपर हम नान को डाल देंगे। और दो मिनट के बाद तवे को इस तरह से टर्न करेंगे और सेक लेंगे। और मीडियम फ्लेम पर इसे सेकेंगे और थोड़ी सी डिस्टेंस पर इसे सेकिएगा जिससे इस पर हल्के ब्राउन स्पॉट्स आएंगे। नान को हर तरफ से घुमाते हुए अच्छी तरह से हमने सेक लिया है और ये देखिए यहाँ पर कितने ज़्यादा फुले फुले बनकर तैयार हुए हैं। तो अब इन्हें निकाल लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नान दोनों तरफ से अच्छी तरह से सेक चुका है। तो अब इसके ऊपर थोड़ा सा बटर लगा देंगे। तो यहाँ पर सभी नान को हमने इसी तरह से बना लिया है और उसके बाद इसके ऊपर बटर लगा दिया है। अब थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो स्प्रिंकल कर देंगे। तो इस तरह से बहुत ही टेस्टी और यमी तंदूरी फ्लेवर वाला चिकन नान बनकर तैयार हो गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अंदर से चिकन कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है, बिल्कुल जूसी बना है।
तो इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक शेयर कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।